नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं अमरूद की खेती के बारे में। आज आज हम अमरूद की खेती के बारे में संपूर्ण जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। भारत की जलवायु में अमरूद की खेती आसानी से की जा रही है। भारत में अमरूद की फसल आम, केला और नींबू के बाद चौथे स्थान पर सबसे ज़्यादा उगाई जा रही है। और हाँ दोस्तों, भारत की जलवायु में उगाए गए उत्पादों की मांग विदेशों में बढ़ती जा रही है। अमरूद का स्वाद खाने में अधिक स्वादिष्ट और मीठा होता है, जिस वजह से इसे खाने में सबसे ज़्यादा उपयोग में लाया जाता है। अमरूद में विटामिन ए, बी, सी की मात्रा अधिक पाई जाती है। इसमें कैल्शियम, आयरन और फास्फोरस भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। भारत में अमरूद की फसल तमिलनाडु, उड़ीसा, बिहार, आंध्र प्रदेश, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र और बंगाल जैसे राज्यों में अधिक मात्रा में की जाती है। राजस्थान और मध्य प्रदेश में भी अब अमरूद की खेती शुरू कर रहे हैं हमारे किसान साथी। अमरूद की बागवानी करने में सबसे पहले अपने को मिट्टी जो है उसमें बलुई मिट्टी सबसे उपयुक्त होती है। इसका पीएच मान छः से सात के मध्य होना चाहिए। जलवायु, अमरूद की खेती शुष्क और अर्धशुष्क जलवायु में की जा सकती है। अमरूद के पौधे सर्द और गर्म दोनों ही जलवायु को आसानी से सहन कर सक कर सकते हैं। तापमान तीस से पंद्रह डिग्री तापमान में ये पौधा अच्छे से विकसित होता है। विकसित पौधा चौवालीस डिग्री तक का तापमान सहन कर सकता है। अमरूद की उन्नत किस्म इलाहाबादी सफ़ेदा, इसका फल का जो वज़न होता है वो एवरेज 150 ग्राम का होता है और ये एक विकसित पौधा एक वर्ष में 80 केजी अमरूद आपको दे सकता है। आर्क मृदुला, ये एक सामान्य इसका फल रहता है और ये एक साल में 130 से 140 केजी वर्ष भर में आपको फल दे सकता है। पंत प्रभात, इसका भी एवरेज वज़न रहता है और ये साल में आपको 100 से 120 केजी फल दे सकता है। और इसके बाद आता है ललित अमरूद। ये भीतरी रंग इसका गुलाबी पाया जाता है। इसका वज़न होता है ढाई सौ ग्राम से तीन सौ ग्राम। ये भी आपको 100 से 140 के लगभग वर्ष भर में उपज देता है। पर अगर अपन बात करते हैं, सबसे लेटेस्ट वैरायटी इंडिया में चल रही है ताइवान पिंक अमरूद।
ये इसका वज़न होता है 300 ग्राम से लेकर 600 ग्राम तक का ये अमरूद हो सकता है और इसकी उपज एक साल में एक पौधे से 30 किलो से 40 किलो के लगभग मिलती है। खेत की तैयारी करने के लिए अपने को तीन से चार बार अच्छी जुताई करें, गहरी जुताई करें, गोबर की खाद इसमें डालें।